एक बार की बात है केरल के एक छोटे से शहर में सुल्तान नामक एक डरावना कब्रिस्तान था। ऐसा कहा जाता था कि उस कब्रिस्तान में विभिन्न प्रकार के अलौकिक शक्तियां रहती थी। एक चांदनी रात को बिली, लुसी और रोहित तीन दोस्त कब्रिस्तान के किनारे पर एकत्रित हुए। अचानक उनको कब्रिस्तान से भयानक फुस्पुसाहट की आवाज सुनाई दी। आवाज कहां से आ रही है ये देखने के लिए। वे हाथ में टॉर्च लेकर सावधानी से कब्रिस्तान के गेट से अंदर घुसे। जैसे ही वे कब्रिस्तान में दाखिल हुए हवा तेज चलने लगी। अचानक उन्होंने एक इनसान को एक मकबरे के पास टहलते हुए देखा। वो उदास और खोया हुआ दिखाई दिया। इसलिए बिली, लुसी और रोहित उसके पास आए और पूछा। कौन हो तुम और इतनी रात को यहां क्या कर रहे हो। जैसे ही वे कब्रिस्तान में दाखिल हुए हवा तेज चलने लगी। अचानक उन्होंने एक इनसान को एक मकबरे के पास टहलते हुए देखा। वो उदास और खोया हुआ दिखाई दिया। इसलिए बिली, लुसी और रोहित उसके पास आए और पूछा। कौन हो तुम और इतनी रात को यहां क्या कर रहे हो। तो उसने जबाब दिया कि मैं एक आत्मा हूँ और मेरा नाम अकबर है। अकबर ने उन्हें उस भयानक अभिशाप के बारे में बताया जो इस कब्रिस्तान के सभी आत्माओं को परेशान करता था। एक प्राचीन चुडैल जागती थी और कब्रिस्तान पर जादू करती थी और अकबर जैसी मासूम आत्माओं को अपने बश में कर लेती थी। अभिशाप को तोड़ने का एक मात्र तरीका कब्रिस्तान की पीछे जंगल में एक पेड के निचे छिपी हुई मंत्र पुस्तिका को ढूंडना और आधी रात से पहले उसे नश्ट करना था। जादूई पुस्तक ढूंडने की द्रड संकल्प लेकर बहादुर तिकड़ी अपने मिशन पर निकल पड़ी। उन्होंने अंधेरे में मकबरों के बीच रास्ता खोजा जंगल में जाने के लिए और इस बात का ध्यान रखा कि आराम करने वाली आत्माओं को परेशान न किया जाए। रास्ते में उन्हें बोन्स नामक एक शरारती छोटे कंकाल का सामना करना पड़ा जो उन्हें जादू की किताब खोजने में मदद करने के लिए तयार हो गया। वह कंकाल उन्हें एक पुराने आम के पेड़ के पास ले गई और कहा इस पेड़िड के पत्ते सब अपने पास रख लो। अगर ये पत्ता तुम्हारे पास रहेगा तो वह चुद धैल तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ी आच सकती। और ये पत्ता तुम्हें किताब हासिल करने में मदद करेगा ये कहकर वह कंकाल वापस कब्रिस्तान की तरफ चला गया। आम के पत्ते को अपने हाथ में लेकर तीन दोस्त जादूई किताब ढूंडने लगे। बहुत ढूंडने के पश्चात जंगल में एक जील के अंदर उन्हें चमता हुआ किताब कीदे ही वे तीनों अपने हाथों में जादू की किताब लेकर श्राप को तोडने के लिए कब्रिस्तान की तरफ बढड़ें। कब्रिस्तान में आकर वे किताब को खोले और एक प्राचीन मंत्र का पाठ किया मंत्र पाठ करते ही जमीन कापने लगी और कब्रिस्तान में एक तेज रोशनी छा गई वह चुद्धेल जाग गई और गुस्से में दिखाई दी लेकिन उसकी शक्ती धीरे धीरे कमजोर हो रही थी उसने बिली, लूसी और रोहित को जादुई किताब पड़ डाने से रोकने के लिए अपनी जादुई शक्ती का प्रयोग किया लकिन उन तीनों पर कोई असर नहीं हुआ क्योंकि तीनों के पास आम के पत्ते थे जो उनकी रक्षा कर रहे थे धीरे धीरे चुद्धेल की साड़ी शक्ती खत्म हो गई और चुद्धेल भश्म हो गई इस तरह बिली, लुसी और रोहित ने कबरिस्तान में फंसी हुई आत्माओं को मुक्त किया और कबरिस्तान में फिर से शान्ती छा गई खानी है एकबाल की एक सोला साल का बच्चा जो अपने अब्बू के साथ एक छोटे से गाम में रहता था इकबाल के पिता बीमार थे इश लिए इकबाल को ही काम करके घर चलाना पड़ता था एक दिन अचानक उसकी अब्बू की तबियत कुछ ज्यादा खराब हो गई और उसकी अब्बू का देहान्त हो गया इकबाल की मदद करने वाला कोई नहीं था इश लिए इकबाल खुद अपने अब्बू को कब्रिस्तान ले गया वो अकेला सब कुछ कर रहा था कब्र खोदते खोदते कब दोपहर से शाम और शाम से रात हो गई उसे कुछ पता ही नहीं चला जब वो अपने अब्बू को दे देफना के कब्रिस्तान की गेट की तरफ बर रहा था तब काफी रात हो चुकी थी हवा भी तेज चलने लगा था अचानक इकबाल को किसी ने पीछे से आवाज दिया इकू जब उसने पीछे मुद्ध कर देखा तो कोई नजर नहीं आया सिर्फ इकबाल के अब्बू से इकू कहके बुलाते थे इसलिए इकबाल ने सोचा सायद उसके अब्बू से पुकार रहे हैं पर जब इकबाल ने जोर-जोर से अब्बू-ब्बू कहकर पुकारा फिर भी कोई जवाब नहीं आया तब वो डर गया और जल्दी-जल्दी गेट की और बढ़ने लगा लेकिन जैसे ही इकबाल गेट के नजदीक पनुचा अचानक गेट बंध हो गई वो एकदम से घबरा गया कबरिस्तान की दीवारे और गेट इतनी उची थी कि वो उसे किसी भी तरह पार नहीं कर सकता था कबरिस्तान की एक और गेट थी जो की पीछे की तरफ थी लेकिन उस गेट तक जाने के लिए एकबाल को वापस कबरिस्तान के बिच से होकर जाना परता